शेरू, प्लीज कुछ खा ले, सुबा साड़े ग्यारा पे जैसे तुने कुछ नहीं खाया शेरू, शेरू, प्लीज कुछ खा ले मैंने आपसे कितनी बार काया, एक बार फैसला आजाए मैं फिर खा लूँगा, शेरू, फैसला आ चुका है, हमारा प्राइम मिनिस्टर ना एहल हो चुका है शेरू, तो इस बात को क्यो तसलीम नहीं कर रहा कैसी बाते कर रहे हैं, रिमोट उठाएं, जियो लगाएं, फैसला बसाने ही वाला है, जियो तो खुद यतीम हो चुका है शेरू, अब वो तुझे क्या दिखाएगा फिर वही बात, अभी देखना, सुर्खरू होते ही मेरा प्राइम मिनिस्टर प्रेस कॉन्फरेंस करेगा, और तमाम साज़शों को बेनकाब करेगा, और फिर तलाल चौधरी और दानियाल अजीज़ को वजारते मी तो देनी है उन्हें तो अब वजारते जिल्लत और उस्वाई ही मिल सकती है शेरू और कुछ नहीं मिल सकता लगता है आपको सकता हो गया, इतनी तरजर्बा कार टीम के होते हुए, कोई कैसे इने नाहिल कर सकता है खौजा असिफ, साद रफीक, आबिद शेर अली ये सब लोहे के जन है, इन्हें कोई नहीं चबा सकता शेरू अदलिया नहीं चबा भी लिया और धूक भी दिया, खौजा असिफ का तो अपना अकामा निकलाया है साद रफीक भी अपनी ट्रेन की पटड़ी से उतर चुका है, फैमिली के वीजे लगवा रहा है, और अब वो रॉकेट पे जाएगा और आबिद शेर अली, वो तो इतना इंपोर्टन भी नहीं कि उस पे केस किया जाए उसको तो राना सना उल्लाई काफी है शेरू, तु मेरी बात माले, पप्पू पाँचों पेपरों में फेलो गया शेरू, तू विद्वा हो गया शेरू, तू विद्वा हो गया जब छुपा नहीं सकते, तो चोरी करते क्यों हो विद्वा हो गया, हम बर्पाद हो गये, हम लुट गये, हमारे सरी हो जड़ गये शेर, तू फिकर ना कर मेरी जा, तू फिकर ना कर, तुछ नी होगा, मेरे पास एकाल है क्या? हम पार्टी बदर लेते हैं क्या सिर्दारी इसके पाद तुम्हारी बारी है